नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business, आपके साथ मैं हूं अनुया यादव। ग्लोबल संकेतों की तर्ज पर भारतीय बाजार में एक गिरावट देखने को मिली। हालांकि बाजार बढ़त के साथ खुले, लेकिन कमजोर संकेतों से बाजार लुढ़का और इंट्राडे में Nifty ने करीब दस हजार छह सौ चार के निचले स्तर को छुआ। कारोबारी सत्र के आखिरी घंटे में बाजार में निचले स्तरों से थोड़ी रिकवरी देखने को मिली। छोटे मझौले शेयरों में भी गिरावट रही। Sensex एक सौ उनसठ और Nifty सत्तावन अंक की गिरावट के साथ बंद हुए। बाजार की गिरावट में मेटल, पावर और रियल्टी शेयरों का सबसे ज्यादा योगदान रहा। I T, consumer durable को छोड़कर बी एस ई के सभी सेक्टर इंडेक्स लाल निशान में बंद हुए। मेरे साथ मेरे सहयोगी रजत ज्यादा अपडेट के लिए यहां पर जुड़ गए हैं। रजत, आज ग्लोबल संकेतों की वजह से बाजार टूटा, क्या कुछ और अहम कारण रहे?
जी बिल्कुल, दस हज़ार सात सौ के लेवल के ऊपर तो खुले थे, लेकिन उसके बाद दिन भर बाजार में बिकवाली ही देखने को मिली। हाँ, लेटर हाफ में थोड़ा पुल बैक था, लेकिन ऑलरेडी डैमेज हो चुका था और जुलाई सीरीज का दूसरा दिन है। पहले दिन तो बाजार ने अच्छी रफ्तार पकड़ी थी, लेकिन आज प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। सत्तावन अंक नीचे Nifty, Sensex एक सौ साठ अंकों के आसपास का गोता लगा गया। Nifty बैंक भी शुरुआती सत्र में कमजोरी थी, लेटर हाफ में थोड़ा सा पुल बैक जरूर मिला, लेकिन ऑलरेडी डैमेज हो चुका था। और आज जो दमदार एक्शन देखने को मिला था वो था पेंट कंपनियों पे। एशियन पेंट्स Nifty का सबसे ज्यादा बढ़ने वाला स्टॉक था। इसके अलावा टाइटन इस स्टॉक में मजबूती देखने को मिल रही थी। इन्फोसिस बाजार को आउट परफॉर्म कर गया आज, इनफैक्ट I T sector को ही लीड कर रहा था। वेदांता में भी अच्छे रिटर्न्स मिले, लेकिन गिरावट N T P C इस स्टॉक में गिरावट थी। Bharti Airtel, हिंडाल्को, अदानी पोर्ट्स जैसे स्टॉक्स टूटे। अदानी ग्रुप के स्टॉक्स पे आज प्रेशर देखने को मिल रहा था। अदानी एंटरप्राइजेज ये Mid Cap के वो स्टॉक्स हैं जहां पर प्रतिशत के लिहाज से सबसे ज्यादा गिरावट देखने को मिली। Shree infra, Finolex industries, Reliance capital, यहां पर दबाव देखने को मिला। N B F C as a pocket टूटा। M and M finance, L and T finance, Dewan housing, India Bulls housing जैसे स्टॉक्स टूटे। मेटल्स वीक थे, नालको, सेल, हिंडाल्को, हिंद कॉपर जैसे स्टॉक्स और रियल्टी स्टॉक्स का भी दिन खराब था। ज्यादातर स्टॉक्स वीकनेस के साथ ही बंद हुए, लेकिन खरीदारी ऑटो एंसिलरी स्पेस में देखने को मिली। ऑटो नंबर्स ठीक थे, उसमें कुछ stocks P P A P, Balkrishna industry जैसे स्टॉक्स में तेजी थी और साथ ही बैंकिंग स्टॉक्स जिसमें P N B, J and K bank, I D B I जैसे स्टॉक्स में मजबूती थी। इनफैक्ट ये निचले स्तरों से एक रिकवरी इन स्टॉक्स को दिन के उच्चतम स्तर तक ले आई। और साथ ही साथ कुछ और स्टॉक जिसमें मोतीलाल ओसवाल, सी जी पावर, मैट्रीमनी और राइट्स जो आज की लिस्टिंग थी, दमदार एक्शन देखने को मिला।
हम्म बहुत बहुत शुक्रिया रजत इस तमाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के लिए। देखिए, सरकार की मिनी रतन कंपनी और भारतीय रेल कंसल्टेंसी फर्म राइट्स की आज बाजार में अच्छी लिस्टिंग हुई। एन एस ई पर एक सौ पिचासी रुपए के इशू प्राइस के मुकाबले एक सौ नब्बे पर लिस्टिंग हुई। पहले दिन राइट्स ने दो सौ चौबीस रुपए का उच्चतम स्तर भी छुआ। I P O सड़सठ गुना सब्सक्राइब हुआ था। हम आपको बता दें कि वित्त वर्ष दो हज़ार उन्नीस में I P O लाने वाली पहली सरकारी कंपनी है और इस I P O से कंपनी को कोई रकम नहीं मिली है।
देखिए, ये जो बिजनेस मॉडल है ये बिल्कुल ड्रिवन है कैपेक्स के हिसाब से। जहाँ जहाँ देश में या विदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेंडिंग बढ़ेगी, इस कंपनी की ऑर्डर बुक बढ़ने की पूरी संभावना रहेगी। इसलिए जो लोग इन्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के ऊपर जिनका आउटलुक पॉजिटिव है, मैं समझता हूँ कि वो लोग थोड़ा पेशेंस रख के इसको वॉच करेंगे। साथ बिजनेस है वो करीब करीब पंद्रह परसेंट के करीब है, बट रेल सेक्टर अगर आप मिलाएं, रेल सेक्टर में चाहे वो हमारे एक्सपोर्ट्स हैं, चाहे लोको लीजिंग का बिजनेस India में है या बाहर रेल सेक्टर पे काम कर रहे हैं, या अनेक बड़ी कंपनियों के रेल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स का सॉल्यूशंस हम निकाल रहे हैं, ये सब मिला के अगर रेलवे सेक्टर देखें तो वो करीब पैंसठ से सत्तर परसेंट के करीब हमारा बिजनेस प्रोफाइल उसका रहता है। इसमें जो नए बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, हाई स्पीड कॉरपोरेशन भी आ रहा है, डी एफ सी भी है, इसमें भी कहीं ना कहीं राइट्स जुड़ा हुआ है शुरू से और अभी भी हम इस पर काम कर रहे हैं। तो ये अपने आप में एक इतना बढ़ता हुआ सेक्टर है देशों में विदेशों में कि ये करीब करीब साठ सत्तर परसेंट के करीब हमारा बिजनेस इस सेक्टर से आता रहेगा।
ऑर्गेनिक केमिकल कारोबार की कंपनी फाइन ऑर्गेनिक्स की सुस्त लिस्टिंग हुई। एन एस ई पर शेयर चार परसेंट के प्रीमियम के साथ आठ सौ पंद्रह रुपए प्रति शेयर पर लिस्ट हुआ। वहीं बी एस ई पर भी शेयर आठ सौ पंद्रह रुपए पर लिस्ट हुआ। कंपनी ने सात सौ तिरासी रुपए का इशू प्राइस तय किया था। लिस्टिंग के बाद फाइन ऑर्गेनिक्स के शेयर ने आठ सौ तेईस रुपए पिचासी पैसे का ऊपरी स्तर भी छुआ था। इशू के जरिए कंपनी ने छह सौ करोड़ रुपए जुटाए हैं। जून में ऑटो बिक्री ने जबरदस्त रफ्तार पकड़ी है। मारुति सुजुकी हो या फिर टाटा मोटर्स या फिर महिंद्रा, सभी ने शानदार बिक्री के आंकड़े पेश किए। ऑटो बिक्री का पूरा अपडेट लेकर मेरे साथ है मेरी सहयोगी पूजा त्रिपाठी। पूजा,
काफ़ी अच्छी ग्रोथ सभी कंपनियों के सेल्स में इस बार देखने को मिली है। मारुति सुजुकी के नंबर से पहले शुरुआत करते हैं। कंपनी की जो कॉम्पैक्ट गाड़ियां थी जैसे कि स्विफ्ट है, डिज़ायर है, बलेनो है, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन वहां पर देखने को मिला है इन सभी सेगमेंट में। और घरेलू बिक्री के आंकड़े में पैंतालीस परसेंट की ग्रोथ इस बार कंपनी ने रजिस्टर की है। टाटा मोटर्स, यहाँ पर भी कंपनी को लो बेस का फ़ायदा मिला है, इसलिए हम देख रहे हैं कि ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। पैसेंजर व्हीकल्स और कंपनी के कमर्शियल व्हीकल दोनों में ही प्रदर्शन अच्छा है। सी we segment की बात करें तो पचास परसेंट की ग्रोथ इस बार कंपनी के नंबर्स में देखने को मिली है। और अप्रैल जून के आंकड़े भी काफ़ी अच्छे हैं, चौंसठ परसेंट की ग्रोथ कंपनी ने दर्ज की है। पैसेंजर बिक्री के आंकड़े में भी करीब साठ परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ इस बार देखने को मिली है। महिंद्रा एंड महिंद्रा, यहाँ पर भी बिक्री के आंकड़ों में छब्बीस परसेंट की ग्रोथ इस बार देखी गई है। एक्सपोर्ट्स के भी नंबर्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं और ट्रैक्टर बिक्री बिक्री के भी आंकड़े आए हैं और यहाँ पर भी नंबर्स करीब बात करें तो बाईस परसेंट की बढ़त कंपनी के ट्रैक्टर बिक्री में देखने को मिली है और कंपनी के जो बाकी सेगमेंट थे, commercial vehicle, passenger vehicle segment, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस उन सभी पोर्टफोलियो में भी देखने को मिला। अशोक लेलैंड, यहाँ पर भी नंबर्स अच्छे हैं। सबसे ज़्यादा जो योगदान आया है वो कंपनी को L C L C V यानी कि लाइट कमर्शियल सेगमेंट से देखने को मिला है, जहां पर कि पैंतालीस परसेंट की ग्रोथ इस बार देखी गई है और कुल बिक्री की बात करें तो अट्ठाईस परसेंट की ग्रोथ अशोक लेलैंड की बिक्री के आंकड़ों में देखने को मिली है। एस्कॉर्ट्स में भी काफ़ी अच्छे नंबर्स आए हैं। एक्सपोर्ट्स में शानदार नंबर्स देखने को मिले हैं। पिछले साल एक सौ सात यूनिट कंपनी ने बेची थी ट्रैक्टर्स की, इस बार जो नंबर्स आए हैं दो सौ पच्चीस यूनिट इस बार कंपनी ने एक्सपोर्ट की है, तो एक्सपोर्ट से काफ़ी अच्छा योगदान मिला है। और कुल बिक्री की, की भी बात करें तो आंकड़े काफ़ी अच्छे हैं, सत्तर परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ कंपनी के कुल बिक्री के आंकड़ों में देखने को मिली है एस्कॉर्ट्स के। बजाज ऑटो, यहाँ पर भी नंबर शानदार है। पिछले आठ सालों में इस बार सबसे ज़्यादा ग्रोथ कंपनी ने दर्ज की है। कुल बिक्री करीब चार लाख यूनिट के पास पहुंच चुकी है, पैंसठ परसेंट की ग्रोथ इस बार पोस्ट की है और घरेलू बिक्री के आंकड़े भी काफ़ी अच्छा है, पचासी परसेंट की ग्रोथ डोमेस्टिक फ्रंट पर देखने को मिली है। और आखिर में बात करते हैं आयशर मोटर मोटर्स के नंबर्स की। रॉयल एनफील्ड के नंबर्स अठारह परसेंट की बढ़त, जिसमें कि एक्सपोर्ट में सत्ताईस परसेंट की बढ़त इस बार देखी गई।